नमस्कार, खबरों की खबर में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। एक तरफ देश के किसान Delhi को चारों तरफ से घेरने में जुटे हैं, तो दूसरी ओर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपने 18वें Mann Ki Baat radio कार्यक्रम में कृषि कानूनों में किए गए बदलावों को किसानों के लिए नई संभावनाओं के दरवाजे खोलने वाला बताया है। उन्होंने कहा कि कम समय में ही किसानों को इसका लाभ मिलने लगा है। उन्होंने अफवाहों से बचने और किसानों के बीच इसके लिए जागरूकता फैलाने की अपील की। प्रधानमंत्री ने साफ किया कि कृषि कानूनों में सुधार किसानों की सालों से लंबित मांगों के अनुरूप है। इन सभी कानूनों से किसानों को बहुत से फायदे होंगे, जिन्हें किसान कहीं ना कहीं समझ नहीं पा रहे हैं। पहला ये कि इस कानून से किसान अपनी उपज देश में कहीं भी किसी भी व्यक्ति या संस्था को बेच सकते हैं। इसमें कृषि उपज विपणन समितियों, एपीएमसी मंडियों के बाहर भी कृषि उत्पाद बेचने और खरीदने की व्यवस्था तैयार करना है। इसके जरिए सरकार एक देश एक बाजार की बात कर रही है। दूसरा, इसमें यह सुनिश्चित किया गया है कि सरकार किसानों से धान गेहूं की खरीद पहले की ही तरह करती रहेगी और किसानों को एमएसपी का लाभ पहले की तरह देती रहेगी। तीसरा, इन मंडियों में व्यापारियों की संख्या कम होती जा रही है, जिससे स्वस्थ प्रतिस्पर्धा नहीं हो पाती। नतीजतन किसानों को नुकसान उठाना पड़ता है। पूर्व के नियम अनुसार किसान अपने उत्पाद बाहर खुले में नहीं बेच सकते थे। ऐसा नहीं कि ये सभी जगह हो, लेकिन अधिकतर स्थानों पर ऐसा ही है। इसलिए वो मंडी के व्यापारियों के मोहताज बन जाते थे। अब किसान मंडी के साथ-साथ मंडी से बाहर भी अपनी उपज भेज सकते हैं। चौथा, जिस प्रकार 1991 के आर्थिक सुधारों के बाद कयास लगाए जा रहे थे कि इससे सेवा क्षेत्र में भारी नुकसान होगा, लेकिन आज हम 30 सालों बाद देखते हैं कि सेवा क्षेत्र में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है। देश की 20% से ज्यादा जनसंख्या सेवा क्षेत्र पर निर्भर है, लेकिन वो जीडीपी का 60% निर्धारित करती है। वहीं कृषि में 50% से अधिक लोग जुड़े हैं, लेकिन जीडीपी में इसका योगदान सिर्फ 16% है। कई विशेषज्ञों का मानना है कि जिस प्रकार सेवा क्षेत्र में 1991 में सुधार हुए, वैसे ही ये 2020 में सरकार का कृषि क्षेत्र में एक क्रांतिकारी कदम है। वर्तमान में किसान हितैषी का दम भरने वाली कांग्रेस पार्टी पहले इस कानून को देश के किसानों के लिए अमृत मान रही थी, परंतु आज सबसे ज्यादा विरोध कांग्रेस के बंधु ही कर रहे हैं। हालांकि कांग्रेस अपने शासनकाल में इन कृषि विधेयकों के पक्ष में रही है। कांग्रेस ने कृषि सुधार विधेयकों को अपनी चुनावी घोषणा पत्र में शामिल किया था। हालांकि विपक्ष में आकर अब वो इन विधेयकों का विरोध कर रही है। कृषि विधेयकों को लेकर कांग्रेस का मोदी सरकार पर सबसे बड़ा आरोप यह है कि वो मंडी व्यवस्था खत्म कर किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य से वंचित करना चाहती है। दूसरी ओर पीएम मोदी का कहना है कि वो किसानों की आय को 2022 तक दोगुना करेंगे। ये उसी दिशा में एक कदम है जिससे कि ओपन मार्केट में वस्तु का मूल्य बाजार आधारित नियंत्रित होगा और जो कैश क्रॉप फसल है उससे मार्केट में ज्यादा फायदा होगा।
ये किसान के लिए मंडी के अतिरिक्त एक विकल्प है कि वो अपनी फसल कहीं भी बेच सके। पूर्व की न्यूनतम समर्थन मूल्य व्यवस्था जारी रहेगी। राहुल गांधी ने एक ट्वीट में लिखा, मोदी जी ने किसानों की आय दोगुने करने का वादा किया था, लेकिन मोदी सरकार के काले कानून किसान खेतिहर मजदूर का आर्थिक शोषण करने के लिए बनाए जा रहे हैं। ये जमींदारी का नया रूप है और मोदी जी के कुछ मित्र नए भारत के जमींदार होंगे। कृषि मंडी हटी, देश की खाद्य सुरक्षा मिटी। देश के किसानों के लिए आवाज उठाने वाले राहुल गांधी को ये याद होना चाहिए कि किसानों को मंडी से मुक्त करने का कांग्रेस उस दौर में समर्थन करती रही है जब वो सत्ता में थी। खासकर मनमोहन सिंह सरकार के 10 साल के कार्यकाल में तमाम कवायदें हुई कि कृषि क्षेत्र में निजीकरण के दरवाजे खोल दिए जाएं। उस दौर में तमाम रिपोर्ट्स आती थी जिनमें यह बताया जाता था कि कृषि में निजी निवेश आने से किस तरह से कोल्ड चेन बन जाएगी, गोदाम बनेंगे और फसलों की बर्बादी रुकने से किसान मालामाल हो जाएंगे। इसके अलावा बिचौलियों को खत्म करने का मसला भी समय-समय पर उठता रहा है। यह अलग बात है कि मनमोहन सिंह सरकार के गठबंधन में होने की वजह से तमाम दलों का दबाव होता था और वो उन कानूनों को पारित नहीं करा पाई, लेकिन उसकी मंशा जरूर रही है कि किसानों को मंडी से मुक्त किया जाए, ठेके पर खेती हो और कृषि जिंसों के भंडारण की सीमा समाप्त हो। कृषि कानून का सबसे तेज विरोध पंजाब में हो रहा है, जहां कांग्रेस इस समय सबसे ताकतवर है। उसके अलावा उत्तर भारत के जिन राज्यों में कांग्रेस प्रभावी है, वहां उग्र प्रदर्शन हो रहे हैं। कानून का विरोध करने वाले स्वतंत्र किसान संगठनों को भी कांग्रेस समर्थन दे रही है। कांग्रेस के अलावा वाम दल, तृणमूल कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और आम आदमी पार्टी की ओर से कृषि विधेयकों का सर्वाधिक विरोध हो रहा है। राज्यसभा में 20 सितंबर को इन विधेयकों के पास कराए जाने के बाद उपरोक्त पार्टियों के सदस्यों ने आसन पर बैठे उपाध्यक्ष हरिवंश के सामने ही जमकर हंगामा काटा था। टीएमसी सांसद डेरेक ओब्रायन ने नियम पुस्तिका फाड़ी थी तो आम आदमी पार्टी सांसद संजय सिंह ने कुर्सियों पर चढ़कर नारेबाजी की थी और रोके जाने पर मार्शल के साथ धक्का मुक्की की। इसमें कांग्रेस के राजीव सातव, सैयद नजीर हुसैन और रिपुन बोरा, टीएमसी की डोला सेन, माकपा के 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 रागेश और इलामा राम करीम भी शामिल थे। इन आठ सांसदों को उनके अमर्यादित व्यवहार के लिए राज्यसभा सभापति वेंकैया नायडू ने निलंबित कर दिया था। नए कृषि कानूनों के खिलाफ Delhi में आकर डेरा डालने वाले किसान संगठनों और भारत सरकार के बीच होने वाली बातचीत किसी सकारात्मक नतीजे पर तभी पहुंचेगी जब किसान इस बातचीत में अपने मन माफिक नतीजे हासिल करने की जिद छोड़ेंगे। उनकी ओर से ये कहना एक प्रकार से सरकार पर बेजा दबाव बनाने की ही रणनीति है कि वो बिना किसी शर्त के बातचीत करेंगे और जहां पर हैं वहीं बातचीत करेंगे। ये रुख रवैया ठीक नहीं है। ये कुछ वैसा ही रवैया है जिसका परिचय उन्हें उकसाकर सड़कों पर उतारने वाले पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह देते आ रहे हैं। अमरिंदर सिंह ने जिस तरह हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल से बात करना भी उचित नहीं समझा, वो हैरान करने वाला है। ये रवैया नए सिरे से ये बताता है कि किसानों को आगे करके किस तरह से संकीर्ण राजनीति की जा रही है।
किसान आंदोलन वास्तव में एक जिद का रूप ले चुका है, जब खुद प्रधानमंत्री नए कृषि कानूनों के जरिए किसानों को कई अधिकार मिलने की बात रेखांकित कर रहे हैं और सरकार के स्तर पर बार-बार ये कहा जा रहा है कि अनाज बेचने की किसी पुरानी व्यवस्था को खत्म नहीं किया गया है, बल्कि एक वैकल्पिक व्यवस्था का निर्माण किसानों की सुविधा को ध्यान में रखकर किया गया है, तब नए कानूनों के विरोध का औचित्य समझना बहुत मुश्किल है। ऐसा लगता है कि पंजाब के किसान खुद को उन आढ़तियों के चंगुल में ही बनाए रखने में अपना हित देख रहे हैं जो उन्हें बरगलाने में लगे हुए हैं। यदि किसानों को बरगलाया नहीं गया होता तो उनकी Delhi कूच करने की कहीं कोई जरूरत ही नहीं थी। Delhi में जिस तरह जगह-जगह डेरा डालकर लोगों को तंग किया जा रहा है, उससे कोई बेहतर नतीजे शायद ही निकले। किसानों को ये याद रखना चाहिए कि उन्हीं की आवाज सुनी जाती है जो जनता की सहानुभूति अर्जित करने में सक्षम हो जाते हैं। किसान संगठनों की ओर से पहले पंजाब और अब Delhi एनसीआर में जो कुछ किया जा रहा है, उससे इसके आसार कम ही हैं कि आम जनता की किसानों के प्रति सहानुभूति बढ़ेगी। उचित ये होगा कि किसान इस पर नए सिरे से विचार करें कि आखिर नई व्यवस्था से उन्हें क्या नुकसान हुआ है या फिर हो रहा है, और फिर किसी फैसले पर पहुंचे। यदि उन्हें इस साल कोई नुकसान नहीं हुआ तो ये बेजा आशंका क्यों उत्पन्न की जा रही है कि आगे किसानों का अहित होने जा रहा है? जब तमाम अर्थशास्त्री और कृषि विशेषज्ञ ये कह रहे हैं कि नए कानून किसानों के लिए नई संभावनाएं खोलने का काम करेंगे, तो उन पर अविश्वास करने का कोई कारण ही नहीं बनता। असल में इन तीनों कानूनों को देखा जाए तो उनका लाभ किसानों को ही मिलेगा। किसान की स्वेच्छा और उसकी आत्मनिर्भरता के लिए ये ऐतिहासिक कदम है। ये कदम फसल की बुवाई से पहले किसान को अपनी फसल को तय मानकों और तय कीमत के अनुसार बेचने का अनुबंध करने की सुविधा प्रदान करता है। सरकार के इन विधेयकों के पीछे हमें गुजरात मॉडल का स्वरूप नजर आता है। गुजरात मॉडल द्वितीय और तृतीय क्षेत्रों में लोगों की भागीदारी बढ़ाने की बात भी करता है। अगर हम कृषि क्षेत्र में देखें तो हमारे देश की लगभग 50% जनसंख्या कृषि पर निर्भर है, लेकिन उसका जीडीपी में योगदान 16% है। वहीं इसके विपरीत द्वितीय और तृतीय क्षेत्रों में जीडीपी में बहुत योगदान है। सरकार अब डेमोग्राफिक शिफ्ट के जरिए किसी भी जनसंख्या को द्वितीय और तृतीय क्षेत्र में लाना चाहती है। हालांकि सरकार की नीति बहुत सटीक है, ऐसा ही सभी विकसित देशों में होता है, चाहे फिर अमेरिका हो या यूरोप। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।